हमें अपने जंगलों और अपने अनुभव का सहारा लेकर ऐसा छापे मार हमला करना है, ऐसा युद्ध करना है कि इनकी सेनाओं को संभलने का मौका ही ना मिले। और जब तक इनको एहसास हो तो इनकी सेना कमजोर पड़ जानी चाहिए। इनको इस बात का एहसास होना चाहिए कि मेरा एक एक भील भील नहीं चीता है और उनके कई सैनिकों पे अकेला भारी पड़ेगा। हर हर महादेव, हर हर महादेव,
हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।
Faisal Khan ने जो एक रात में नुकसान पहुंचाया है मेवाड़ को, वो आप आज तक नहीं कर पाए।
किंतु हीर बुआ सा वो तो राजनीतिज्ञ नहीं है ना।
उनको कौन बताएगा ये सच्चाई?
क्या बात है मानसिंह, आपका ध्यान कहाँ है?
ये पूरा अभियान ही इतना मर्यादाहीन लग रहा है कि
मानसिंह पागल हो गए हो क्या? इस सैन्य अभियान के आप प्रधान सेनापति हो, ऐसे कैसे बात कर सकते हैं आप?
क्योंकि राजपूत हैं हम कल्याणमल जी, और जो कर रहे हैं, विशेष रूप से जिस समय कर रहे हैं, वो अधर्म है। हमें तो पता है ना कि राजपूत
महारानी अजब दे के तेरह दिन के शोक में
अपने हथियार नहीं उठाते, तो फिर हथियार विहीन पर आक्रमण करना तो अधर्म हुआ ना। कैसे हम राजपूत होते हुए अपने निहत्थे राजपूत भाइयों पर हमला कर सकते हैं?
आप तो जानते हैं ना मानसिंह, अकबर के मन में हमारे मूल्यों का कोई सम्मान नहीं है, ना परंपराओं का, ना रीति रिवाजों का। और ऐसे समय में यदि अकबर को जरा सी भी भनक लग गई कि आपके मन में क्या विचार है, तो आप जानते हैं ना हमारे साथ क्या हो सकता है।
पर
आप हमें बात पूरी करने दें। अभी आप धर्म की बात कर रहे थे ना, किसी को वचन देना और वचन को किसी भी मूल्य पर निभाना, ये भी तो धर्म ही है ना।
हाँ तो
हाँ तो क्या वचन दिया था आपने अकबर को? यही ना कि आप उसे Haldighati जीत कर देंगे।
हाँ।
तो बस अब आपके सामने कोई हथियार बंद हो या निहत्था, बस धर्म निभाना है और अकबर को Haldighati जीत कर देना है।
हरिः ॐ मा स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धसर्वाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः।
अरे अरे देखो तो, बेचारे मेवाड़ी अब तक मातम में डूबे हुए हैं लोग कि हमारे इस्तकबाल के लिए चंद पैदल सिपाही तक नहीं भेज पाए। अरे माना माना कि इन्होंने हारना तो है ही हमसे, पर कम से कम दिखावे के लिए ही सही चंद सिपाही तो भेज देते हमसे मुकाबला करने के लिए। रस्म भी पूरी हो जाती मुकाबले की और इज्जत भी बनी रह जाती हमारी। अब देखो ना कितने अफसोस की बात है, दुनिया का इतना बड़ा बादशाह अपनी फौज और लाव लश्कर के साथ हमला करने के लिए Haldighati के मुहाने तक आ जाए और उसके इस्तकबाल के लिए चंद सिपाही ना भेज पाए राजपूत। बड़े अफसोस की बात है ये। क्या बात है मान सिंह जी, आपको बिल्कुल पसंद नहीं आया हमारा ये मजाक?
बहुत हास्यास्पद लगा आपका ये परिहास।
जब से आप उदयपुर से वापस लौटे हैं बहुत ही संजीदा हो गए हैं आप। कुछ करना पड़ेगा आपका। ऐसा करते हैं, मेवाड़ पर फतेह पाने के बाद आपको उदयपुर में प्रताप के शाही तख्त पे बिठा के खूब शराब पिलाएंगे और तब तक शराब पिलाते जाएंगे जब तक कि आपकी ये संजीदगी खालिस खुशियों और मौज मस्ती के साथ अख्तियार ना हो जाए। ठीक कह रहे हैं ना हम?
वो देखिए शहंशाह।
अब अगर हम कुछ कहेंगे तो मान सिंह जी फिर संजीदा हो जाएंगे, इसलिए आप खुद ही देख लीजिए मान सिंह जी।
अब हमने तो ये मजाक में ही कहा था कि मुट्ठी भर लोग, हमें क्या पता था कि दुश्मन की जानिब से आ जाएंगे हमारे इस्तकबाल के लिए मरने, नहीं नहीं लड़ने।
संख्या में हमें भी चार पांच सौ से अधिक नहीं लग रहे हैं अभी।
गुस्ताखी माफ शहंशाह, पर इन मुट्ठी भर जंगलियों से आपका लड़ना तो शहंशाह हिंद की तौहीन हो जाएगी। इन सब का काम तमाम करने के लिए आप हम में से किसी एक को हुक्म दीजिए। क्या अहमखाना मशवरा दे रहे हो मुल्तान खान? अरे इनसे लड़ने के लिए हमारे सिपह सलार अगर उनके पास जाएंगे तो वो उसके लिए और हमारी फौज के लिए बहुत ही बाइस शर्म बात होगी है। हमारे किसी मामूली से नायब को भेजो इनसे लड़ने के।
हम जानते हैं कि किसे भेजा जा सकता है इन कंगलों से लड़ने के लिए। इकबाल खान, शहंशाह का इकबाल बुलंद हो। इकबाल खान, जाओ अपने पांच हजार सैनिकों का फौजी दस्ता लेकर जाओ और शहंशाह सलामत के रास्ते में आने वाले इन मच्छरों का सफाया कर डालो, ताकि बादशाह सलामत पूरे सुकून के साथ अपने मुहिम पर आगे बढ़ सके।
नहीं बहलोल खान, दस हजार सिपाहियों के साथ भेजो इकबाल खान को।
मान सिंह जी, डरते बहुत हैं आप।
गुस्ताखी माफ शहंशाह, हमारे इस अभियान में ये पहला सैन्य विरोध सामने आया। इसे सफलतापूर्वक पराजित करने के लिए हमें सोच समझकर एक एक कदम उठाना पड़ेगा। जाओ इकबाल खान।
जो हुकुम शहंशाह, सबको मार के आऊंगा।
किस्मत की सितम जरीफी तो देखिए, बेचारा ऐसा लग रहा था जैसे गोया अभी अभी अपनी मां के पेट से निकला हो और निकलते ही सीधा हमला करने के लिए चला गया।
बाबूजीराज, पिंडदान की पूरी तैयारी हो चुकी है। अब हम पिंडदान की पूजा आरंभ कर सकते हैं। चलिए।
युद्ध, और वो भी बिना दादा भाई के। कहाँ मुगलों की विशाल सेना और कहाँ बिना दादा भाई के शोक में डूबा हुआ उदयपुर। अब हमारे सामने जौहर के अतिरिक्त कोई विकल्प नहीं है और हमारे सारे पुरुष शोक में हथियार न उठाने के लिए वचनबद्ध हैं।
हर निराशा में आशा की कोई ना कोई किरण अवश्य होती है जान। माना आपके दादा भाई नहीं है यहाँ, माना हमारे सभी राजपूत सोग में हथियार नहीं उठाने के लिए विवश है अपनी परंपरा से। माना मुगलों की सेना बढ़ती चली आ रही है हमारी ओर, किंतु फिर भी आशा की किरण है। हमारे साथी भील, वे अपने प्राण न्योछावर करके भी इतनी सरलता से मुगलों को Haldighati तक नहीं पहुंचने देंगे। और फिर हमारे अफगान मित्र भी वीरता से सामना करेंगे उन मुगलों का।
भील, अफगान दोनों मिलकर भी मुगलों का कुछ नहीं कर पाएंगे, कुचल के रख देंगे हमें मुगल।
नहीं, हम पराजित नहीं होंगे। कोई नहीं मरेगा यहाँ, कोई जौहर नहीं करेगा यहाँ।
तलवार म्यान में रख दीजिए अमर सिंह जी। भूल गए आपके दाजीराज ने क्या वचन लिया है? जब तक अजब देख के तेरह दिनों का शोक समाप्त नहीं हो जाता कोई भी हथियार को छुएगा नहीं। क्या आप अपने दाजीराज के वचनों का सम्मान नहीं करते? रख दीजिए तलवार।
हम तलवार नहीं रखेंगे।
अमर सिंह जी तलवार रख दीजिए, हमने कहा।
हम नहीं छोड़ेंगे तलवार। उस मुगल ने मारा हमारी माँ को।
अमर सिंह जी तलवार छोड़िए। कान खोलकर सुन लीजिए अमर सिंह जी, अब आप इस तलवार को हाथ नहीं लगाएंगे।
आप बहुत बुरी है, हम घृणा करते हैं आपसे। आप कभी हमारी माँ बन ही नहीं पाएंगी।
इनकी बातों को क्या मन से लगाना भाभी साहब, बच्चे हैं तो अभी, और ऊपर से इतना कुछ देख चुके हैं ये, कितना कुछ हो चुका है इनके साथ, और समय के साथ सब ठीक हो ही जाएगा।
हमारी समस्या कभी अमर सिंह जी थे ही नहीं, बहुत चाहते हम उन्हें, किंतु ये युद्ध।
हमारे होते हुए आप सब चिंता क्यों कर रहे हैं? मेवाड़ की राजमाता है, विश्वास रखिए हम पर, इस समस्या का कोई ना कोई हल निकाल लेंगे।
अब बस मारवाड़ ही एक आस की किरण बची है। अगर उन्होंने हमारी इस संकट में सहायता करना स्वीकार किया तभी हो पाएगा कुछ।
बाप जी, ये तो बहुत सारे सिपाही नजर आ रहे हैं।
दस हजार सिपाहियों की मुगलों की ताकतवर सेना पतली दर्रे से हमारे चट्टान की ओर बढ़ रही है। इस बात का आभास तो मैं पहले ही था, ये संख्या में बहुत अधिक होंगे। अब तो देखना यह है कि हम अपनी वीरता और समझदारी से इन्हें यहां कितने समय तक रोक सकते हैं।
सरदार, समझ में नहीं आ रहा कि हम यहाँ क्या कर रहे हैं। सामने देखिए कितनी बड़ी फौज है मुगलों की। सरदार, ये हमारी लड़ाई नहीं है, ये मुगलों और मेवाड़ियों की लड़ाई है। हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर?
धर्म है हमारा, जब हमारा कोई मित्र संकट में हो तो उसके लिए प्राण न्यौछावर कर देना धर्म है हमारा।
कैसा धर्म सरदार?
Haldighati एकमात्र रास्ता है उदयपुर तक पहुंचने के लिए, इसलिए नहीं पहुंचने देंगे हम मुगलों को Haldighati से उदयपुर तक।
सरदार, सबसे पहले आपका धर्म है अपने कबीले के लोगों की रक्षा करना। इसके पहले भी हमने युद्ध किया है, मगर आज तक किसी को नहीं देखा कि दूसरों के लिए युद्ध करते हुए। इन मेवाड़ के राजपूतों के लिए अपने लोगों के प्राणों की आहुति क्यों दें हम?
ये तुम भी जानते हो दारुण कि मेवाड़ है तो हम हैं। आज तक मेवाड़ ने हम भीलों की स्वतंत्रता का सम्मान किया है, इसलिए हम भील इन जंगलों में सुख चैन से रह रहे हैं। अगर मेवाड़ हमारा मित्र ना होता तो हम भीलों का अस्तित्व भी ना होता। ये बात तुम भी अच्छी तरह जानते हो दारुण कि आज राणा जी का परिवार शोक में है और राणा जी स्वयं भी यहां पर नहीं है, तो कैसे हम मुगलों को Haldighati पार करने दे सकते हैं? कैसे हम उन्हें उदयपुर तक जाने दे सकते हैं? मैं आपसे अंतिम बार पूछता हूं, तुम्हारे सरदार का इस लड़ाई में शामिल होने के लिए कोई दबाव नहीं है। जो अपनी इच्छा से इस लड़ाई में आना चाहे वो आ सकता है, और जो नहीं आना चाहे वो जंगलों में जाकर आराम कर सकता है। क्योंकि मैंने एक बार सौगंध ले ली तो ले ली। मैं अपनी अंतिम सांस तक इन मुगलों के साथ लड़ूंगा, नहीं आने दूंगा अपने जीते जी इनको उदयपुर में। सोच लो अंतिम बार, तुम अपने सरदार के साथ हो या नहीं?
सरदार, आपका आदेश हमारे लिए पत्थर की लकीर है। हम लड़ेंगे आपके साथ। हम अपने रक्त की अंतिम बूंद तक लड़ेंगे सरदार।
आज हम एक भी मुगल को जीवित नहीं छोड़ेंगे सरदार।
आज हमारे जीते जी मुगल आगे नहीं बढ़ पाएंगे सरदार। हम सब आपके साथ हैं सरदार।
हर हर महादेव।
हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।
तीर वाले भील तीर लेकर आगे आकर तीर चलाने के लिए तैयार हो जाएं। तीर चलाओ। तीर चलाओ, तीर रखो।
बाप जी, इन सादे तीरों से हम सामना नहीं कर पाएंगे। मुगलों की सेना बहुत बड़ी है।
यही तो मैं चाहता हूं बेटा, ये मुगल सेना हमारे और पास आ जाए और उनको ये लगना चाहिए कि हमारे पास केवल केवल ये सादे तीर है। एक बार हमारे चक्रव्यूह में फंस जाए ये मुगल सेना, फिर बताएंगे इनको कि हम भील नहीं चीते हैं, चीते। सब लोग पोटलियां भरो, जल्द से जल्द भरो।
इन भीलों को लेकर तो हमें यही लगता था कि भील जंग में कुछ भी कर देते हैं, लेकिन इन्हें देखकर तो लगता है कि ज्यादा देर तक नहीं टिक पाएंगे हमारे सामने। इस हिसाब से तो हम बहुत जल्दी इस घाटी के उस पार पहुंच के उदयपुर पहुंच जाएंगे और वहां जाकर प्रताप के महल के दरवाजे पे दस्तक देंगे और आराम से उसके शाही तख्त पे बैठ जाएंगे।
वो जो कहते हैं ना मुगलों में आमीन,
सुबह आमीन।
बस हमारा भाग्य इतना साथ दे दे कि राणा प्रताप वापस लौट कर ना आए, क्योंकि यदि वे वापस लौट कर आ गए तो बिना हथियार के भी वे युद्ध की हवा बदलने के सामर्थ्य रखते हैं।
नहीं लौटेगा प्रताप, क्योंकि वो अपनी महारानी की खाक बहाने गंगा गया है, बिना हथियार, बिना हिफाजत। हमने भी इस बात को लेकर पुख्ता इंतजाम किए हैं कि अपनी महारानी की खाक के साथ साथ उसकी हड्डियां भी बह जाएं गंगा में। करते क्या हम मान सिंह जी, दुश्मन बिना हथियार बिना हिफाजत जा रहा हो और हम उसके पीछे अपना किसी आदमी को तक ना लगाएं उसमें मरवाने के लिए। आखिर आखिर जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर नाम है हमारा, भेज दिया है अपना बंदा हमने उसके पीछे।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.